Hello friends, welcome to @786kitchen। आज मैं शेयर करूंगी परफेक्ट मेजरमेंट के साथ चावल की खीर की रेसिपी, जो सभी का फेवरेट होता है। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए ही। यहाँ पर मैंने जिस चावल का खिचड़ी बनता है 50 ग्राम चावल को 2 से 3 पानी धोकर अच्छे से आधे घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। आप कोई भी चावल यूज कर सकते हो। और यहाँ पर मैंने ड्राई फ्रूट्स कट करके लिए हैं अपने पसंद का, आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स अपने पसंद का ले सकते हैं। हल्का गर्म दूध है, इसमें हम 3-4 धागे केसर का डाल देंगे। जब तक हम लोग का खीर बनेगा तब तक इसमें कलर आ जाएगा। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, इसको आप स्किप भी कर सकते हो। यहाँ पर मैंने फुल क्रीम दूध 500 ग्राम लिया है। मैं 500 ग्राम दूध का ही बना रही हूँ। आप अगर कम या ज़्यादा का बना रहे हैं फ्रेंड्स तो उस हिसाब से मेजर कर सकते हैं। फ्लेम को हाई कर देंगे और दूध को कलछी से ऐसे चलाते रहेंगे और इसमें अच्छे से उबाल आने देंगे। यहाँ पर मेरा दूध में अच्छे से उबाल आ गया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। तो भिगोया हुआ चावल डाल देंगे और कटी हुई ड्राई फ्रूट्स और केसर वाली दूध तीनों एक साथ ही डाल देंगे। थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स बचा के रख देंगे लास्ट में गार्निशिंग के लिए। अब हम लोग तीनों चीज़ों को डालकर अच्छे तरीके से इसको चलाएंगे। इसको लगातार चलाते रहना है। फ्लेम को मीडियम कर देंगे और थोड़ा सा कुटी हुई इलायची पाउडर मैंने यहाँ पर डाला है, इससे खुशबू बहुत अच्छी आती है। अब हम लोग इसको ऐसे ही लगातार चलाते रहेंगे। इसको छोड़ना नहीं है फ्रेंड्स, नहीं तो ये तले में पकड़ लेगा तो खीर का टेस्ट बिल्कुल अलग हो जाएगा। ऐसे आप लोग एक बार ज़रूर बना कर देखिएगा, बिल्कुल क्रीमी सा बनता है खीर। तो मैंने यहाँ पर ऐसे ही चलाते हुए लगभग 15 से 20 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर कुक कर लिया है। और ये देखिए 15 मिनट के बाद चावल हमारा अच्छे तरीके से कुक हो गया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। अब हम लोग इसमें शुगर ऐड करेंगे। मैं 100 ग्राम चीनी डाल रही हूँ। 500 ग्राम दूध के हिसाब से 100 ग्राम चीनी डालेंगे तो जो खीर का मिठास होता है बिल्कुल परफेक्ट आएगा। अगर आपको ज़्यादा मीठा खाना पसंद है तो थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं आप अपने मुताबिक। और इसको और 5 मिनट तक पका लेंगे। चीनी को डालकर और 5 मिनट तक मैंने कुक किया है और फ्लेम को ऑफ कर दिया है। यहाँ पर मैंने एक सर्विंग बाउल ले लिया है, इसमें खीर को सर्व कर दिया है फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना क्रीमी सा बन के रेडी हुआ है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और जो ड्राई फ्रूट्स बचा के रखा था उसको ऊपर से गार्निश कर देंगे। बिल्कुल इजी रेसिपी है,
15 से 20 मिनट के अंदर बनके रेडी हो जाती है। अगर मेरी वीडियो आप लोगों को थोड़ी सी भी अच्छी लगती है फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।